एलिजिबिलिटी कंडीशंस रहती है, क्या एज लिमिट रहती है, किस तरीके से जो है Syllabus रहेगा और जो फॉर्म है आप कब से अप्लाई कर पाएंगे, जो इसका प्रीलिम्स होगा वो किस तरीके से होगा, मेंस किस तरीके से होगा, जो टाइपिंग टेस्ट होगा किस तरीके से होने वाला है। तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। जो आपका ro और ARO की वैकेंसी 2023 में आने वाली है उसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। तो इसमें आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि किस तरीके से आपको फॉर्म फिलअप करना है, क्या-क्या प्रोसीजर रहता है। तो सबसे पहले पोस्टों की अगर हम बात करें तो कितनी पोस्टें इसमें रहने वाली है। जो आपकी रिव्यू ऑफिसर रहेगी उसकी आपकी 60 प्लस पोस्टें रहेंगी, ठीक है। इसके बाद जो है आपका ARO जो कि असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर रहती है, तो इसकी भी जो है आपकी मैक्सिमम 75 पोस्टें रहने वाली है, ठीक है। तो ये अभी ऑफिशियल अपडेट नहीं है। तो जहाँ तक है आरटीआई के माध्यम से ज-, जो जानकारी मिल रही है, कम से कम जो है आपकी 150 से अबव पोस्टें इसमें या 150 के करीब करीब पोस्टें रहने वाली है। जो आपके विभाग रहेंगे, कौन-कौन से विभागों में ये पोस्टें रहेंगी वो आप देख सकते हैं। ये आपकी उत्तराखंड सचिवालय में रहेगी, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग में रहेगी और एक और विभाग है उसमें आपकी जो है ये पोस्टें रहेंगी। तो ये जो नोटिफिकेशन देख रहे हैं ये फिलहाल अभी 2016 का है। तो किस तरीके से आपको जो है श्रेणियाँ रहती हैं इसमें आप लोग देख सकते हैं। इसमें आपकी अनारक्षित रहेगी, ओबीसी, एससी, एसटी और महिलाओं के लिए देखिए 30% जो है रिजर्वेशन अलग से रहता है। स्वतंत्रता सेनानियों के लिए भी पोस्टें इसमें रहेंगी, पूर्व सैनिक के लिए भी और साथ में दिव्यांगजन फिजिकल हैंडीकैप के लिए भी जो है इसमें पोस्टें रहती हैं। तो काफ़ी अच्छा मौका आपके लिए रहने वाला है। तो अब बात कर लेते हैं कि एज लिमिट किस तरीके से रहेगी और एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी जाएगी। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अगर हम बात करें, अनिवार्य अर्हता जो रहती है आपकी शैक्षणिक अर्हता, तो इसमें सिर्फ आपका स्नातक मांगा गया है, ठीक है। तो ग्रेजुएशन लेवल की ये पोस्ट रहेगी, भले ही आपने बीए करा हो, बीएससी करा हो, बीकॉम करा हो या बीटेक करा हो, कुछ भी मतलब आपने ग्रेजुएट आप लोग होने चाहिए, ठीक है। मान्यता प्राप्त कहीं से भी, पूरे भारत में आप लोग कहीं से भी जो है ग्रेजुएट होने चाहिए। तो इसमें आपका सबसे पहले स्नातक मांगा गया है और साथ में इसकी, इसमें जो है आपका टाइपिंग टेस्ट भी होगा। जब आप अपना प्रीलिम्स क्लियर कर लेंगे उसके बाद जो प्रोसेस रहती है उसमें आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा, जिसमें कि ऑप्शनल रहेगा, या तो आप हिंदी में दें या फिर इंग्लिश में आपकी 4000 की डिप्रेशन की जो है टाइपिंग टेस्ट रहती है, ठीक है। तो एक घंटे में आपको 4000 की डिप्रेशन की टाइपिंग टेस्ट रहेगी। तो इसमें आप देख सकते हैं केवल समीक्षा अधिकारी उत्तराखंड सचिवालय हेतु, ठीक है। तो ये आपका जो पद रहेगा उस हिसाब से ही जो आपकी टाइपिंग टेस्ट रहेगी। साथ में आपको कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए। अब बहुत से पूछेंगे कि इसमें क्या कंप्यूटर का सर्टिफिकेट मांगा गया है, तो ऐसा कुछ नहीं है, इसमें आपका कोई भी कंप्यूटर का डिप्लोमा सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया, ठीक है। ट्रिपल सी जो आपका रहता है, तो इसमें आपको सिर्फ आपका विंडोज़ और ये चीज़ों का ज्ञान होना चाहिए, एम एस एक्सेल और ये पावर पॉइंट का। इसके बाद जो ये कंप्यूटर, कंप्यूटर का जो एग्ज़ाम रहेगा ये सिर्फ आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा, इसमें सिर्फ आपको 40% लाना अनिवार्य रहेगा, ठीक है। अगर आप 40% लाते हैं तो आप इसको क्वालिफाई कर देंगे। इसके बाद कंप्यूटर पर अंग्रेजी टंकन जो आपका रहेगा अभ्यर्थियों के लिए 8000 की डिप्रेशन की जो है गति होनी चाहिए। तो ये आपकी सिर्फ मांगी गई है उत्तराखंड सचिवालय हेतु। इसके बाद आप अन्य जो है अधिमान अहिता देख सकते हैं, तो अगर आपके पास ये है तो आपको थोड़ा सा प्रेफरेंस दिया जाएगा। इसके बाद अब बात कर लेते हैं उत्तराखंड लोक सेवा आयोग में जो आपका सहायक समीक्षा अधिकारी, देखिए ए आर ओ की अब हम बात करेंगे, A R O assistant review officer की। तो इसमें भी कुछ इसी तरीके का पैटर्न रहेगा। तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें भी आपका स्नातक मांगा गया है। हिंदी में जो आपकी 4000 की डिप्रेशन प्रति घंटा की स्पीड होनी चाहिए और साथ में आपको इन जो आपके टॉपिक्स रहेंगे इनका ज्ञान होना चाहिए जो कि कंप्यूटर से संबंधित रहेंगे। इसमें भी आपका जो है कंप्यूटर से आधारित जो है ज्ञान का जो है एक टेस्ट रहेगा क्वालिफाइंग नेचर का, जो इसमें कि आपको 40% अंक लाना अनिवार्य है। तो इसमें देखिए टाइपिंग टेस्ट में जो आपकी इंग्लिश टाइपिंग मांगी गई है वो आपकी 9000 की डिप्रेशन, ठीक है, शायद से इसको संशोधित करके 8000 कर दिया जाएगा। तो अभी संशोधित नोटिफिकेशन जब आएगा तो आपको अपडेट कर देंगे, ठीक है। तो ये आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा जो कि एक घंटे में होना चाहिए। इसके बाद अब बात कर लेते हैं आयु सीमा किस तरीके से रहने वाली। देखिए ये जो नोटिफिकेशन आपका रिलीज़ होगा ये आपका 2023 में रिलीज़ होगा, उस हिसाब से मैं आपको एज कैलकुलेट करके बताता हूँ। बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन हो रहा है कि उनकी एज कब से काउंट होगी। सबसे पहले देखिए 21 से 42 वर्ष तक के कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जनरल की हम बात कर रहे हैं, S C, S T, O B C, physical handicap को जिस तरीके से रिलैक्सेशन मिलता है उसी तरीके से मिलेगा। अब आयु सीमा आप लोगों की जो काउंट होगी वो आपकी 1 जुलाई 2023 से काउंट होगी, ठीक है, 1 जुलाई 2023 से। तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए वो आपका 1 जुलाई 2002 से लेके, ठीक है, 2002 मतलब इसके बाद से नहीं होना चाहिए, इसके बीच में होना चाहिए। और जो मैक्सिमम रहेगा ये आपकी मिनिमम एज रहेगी जो आपकी 21 वर्ष बताई गई है, तो मिनिमम आपकी इससे मतलब बात का नहीं होना चाहिए, मतलब आपका 2 जुलाई नहीं होना चाहिए 2002, ठीक है, ये आपकी एज लिमिट मिनिमम रहने वाली है। जनरल की हम बात कर रहे हैं। अब बात करते हैं मैक्सिमम कितनी एज लिमिट रहेगी। तो मैक्सिमम जो एज लिमिट रहने वाली है वो आपकी 2 जुलाई 1981, ठीक है, 81 तक आपका जो है मैक्सिमम एज होनी चाहिए, इसके पहले की नहीं होनी चाहिए। मतलब आपकी 1 जुलाई नाइनटी, 1981 की एज लिमिट आपकी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो आप लोग समझ गए होंगे। तो ये आपका क्राइटेरिया रहने वाला है एज लिमिट का। अब बात कर लेते हैं कि आपका जो एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में रजिस्ट्रेशन है वो होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो अभी की जो वैकेंसियाँ आ रही हैं तो उनमें तो शायद से मैंडेटरी नहीं है, लेकिन अगर आप करा लेते हैं तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो सेवा नियोजन कार्यालय में आप लोग जो है एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में अपना रजिस्ट्रेशन ज़रूर से करा लीजिए। अब बात करते हैं कि ये जो वैकेंसी है किस किस के लिए रहेगी। तो ये तो उत्तराखंड की वैकेंसी है, अगर आप अदर स्टेट के हैं तो जनरल कैटेगरी से भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी जो है जनरल कैटेगरी से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं उत्तराखंड के अगर आप बाहर के हैं। अब बात करते हैं आरक्षण की। तो आरक्षण देखिए उत्तराखंड के लोगों को ही मिलेगा, ठीक है। तो बाहर से मतलब आपके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल होना चाहिए, स्थायी निवास प्रमाण पत्र, तो ये होना ज़रूरी है। तो जल्द से जल्द आप बना लीजिए अपनी तहसील और जहाँ से भी आप लोग बना सकते हैं तो वो चीज़ आप बना लीजिए। अगर आप दिव्यांगजन हैं तो आप अपना जो सर्टिफिकेट है उसको अवश्य से बना लीजिए, ठीक है। तो, तो परीक्षा कैलेंडर तो आपने देख लिया होगा, तो एक बार जो नए कैंडिडेट्स हैं उनके लिए हम बता देते हैं, ये आपका 27 दिसंबर को रिलीज़ किया है। तो इसमें आप सीधे देख सकते हैं जो आपका RO ARO की वैकेंसी है वो कब जो इसका एग्ज़ाम रहेगा, ठीक है। पंद्रहवें नंबर पे आप देख सकते हैं राजस्व परिषद सचिवालय प्रशासन में आपका जो है रहेगी ये वैकेंसी आपकी उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की भी जो है मतलब इतने पद इसमें रहेंगे। तो ये आपका समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की परीक्षा रहेगी जो कि 18 जून को निर्धारित है, ठीक है। ये आपका प्रीलिम्स कह सकते हैं आप इसको, प्रीलिम्स आपकी प्रारंभिक परीक्षा रहेगी। उस पर भी हम बात करेंगे किस तरीके से रहेगा, Syllabus की भी हम आगे बात करने वाले हैं। तो चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। अब बहुत से लोग पूछेंगे कि इसका फॉर्म कब से आने वाला है। देखिए फॉर्म आपके मार्च के पहले सप्ताह से जो है इसके फॉर्म रिलीज़ हो जाएंगे। एक महीने का समय आपको मिलेगा, मतलब एक महीने या 25 दिन का समय मिलता है फॉर्म भरने का, तो सभी लोगों को मौका मिलेगा, ठीक है। तो मार्च में आपको इसके फॉर्म देखने को मिलेंगे पहले सप्ताह में। तो दूसरी बात, जो इसकी मुख्य परीक्षा होने वाली उसकी भी डेट आयोग ने निकाल दी है। तो ऐसा पहली बार हुआ है कि मुख्य परीक्षा और प्रारंभिक परीक्षा की दोनों डेट एक साथ निकाल दी है। तो 13 से लेके आपके 14 सितंबर तक आपके जो है इसमें मुख्य परीक्षा आयोजित कराई जाएगी जो कि सितंबर में रहने वाली है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं सहायक समीक्षा अधिकारी और समीक्षा अधिकारी के पदों पर। तो वेतनमान की अगर हम बात करें, जो आपकी सैलरी रहने वाली वो कितनी रहने वाली है, तो लेवल 8 की आपकी वैकेंसी रहने वाली सबसे अच्छी और रेपुटेटिव। तो वेतनमान की अगर हम बात करें, सैलरी जो आपकी रहने वाली वो आपकी 1.5 लाख तक रहने वाली है। लेवल 8 की ये वैकेंसी आपकी रहेगी और आप देख सकते हैं ग्रेड पे कितना अच्छा इसका रहेगा, 4800 तक का इसका जो है ro का ग्रेड पे रहने वाला है। तो इसके बाद देख लेते हैं समीक्षा अधिकारी का, सहायक समीक्षा अधिकारी, जिसका कि ग्रेड पे आपका जो है रहेगा लेवल, ठीक है। तो ये आपका वेतनमान जो आप देखेंगे लेवल 7 का ये वेतनमान इसका रहेगा। ग्रेड पे देखिए 4600 रुपये का इसमें आपको ग्रेड पे दिखेगा। एक लाख चाल बयालीस हज़ार तक जो है इसका सैलरी रहने वाली है। तो ये आप लोग देख सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी पोस्ट है, इसमें आपका प्रमोशन होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो आप सीधे देख लेते हैं कि किस तरीके तो बात कर लेते हैं कि Syllabus किस तरीके से रहने वाला है। तो इसमें सबसे पहले आपकी प्रारंभिक परीक्षा होगी जिसको कि प्रीलिम्स कहते हैं, जो कि सामान्य अध्ययन, ठीक है। तो इसमें आपका एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पेपर रहता है, हिंदी व इंग्लिश दोनों में आता है। और इसमें आपके 150 प्रश्न होंगे, 150 नंबर के, जो कि 2 घंटे का इसमें आपको समय मिलेगा। देखिए ये परीक्षा जब आप पास आउट कर लेंगे तो उसमें देखिए 10 गुना बच्चे बुलाए जाते हैं, 10 गुना या 15 गुना जो है बुलाए जाते हैं। उसके बाद जो मुख्य परीक्षा होगी वो आपकी आयोजित कराई जाती है। तो मुख्य परीक्षा आपकी दो-दो घंटे के 3 पेपर, ठीक है, 2 घंटे का एक पेपर रहेगा और इसके बाद हिंदी का आपका 3 घंटे का और निबंध आपका 3 घंटे का रहेगा। तो पहला जो पेपर रहेगा आपका सामान्य अध्ययन का, वो आपका objective type MCQ based question paper रहेगा, जो कि 100 क्वेश्चंस होंगे 100 नंबर के। इसके बाद आपका जो है लिखित परीक्षा होगी, जिसमें कि हिंदी में आपको लिखना होगा, उसका टॉपिक मैं आपको बता दूंगा, जिसमें कि पाँच प्रश्न होंगे और सौ नंबर के रहेंगे। इसके बाद आपको निबंध लिखना होगा, जिसमें कि तीन प्रश्न होंगे जो कि सौ नंबर के होंगे। समय आपको बहुत ही अनुकूल मिलेगा, तीन घंटे का समय इसमें आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये आपकी मुख्य परीक्षा रहेगी। इसके बाद जो है आपका प्रारंभिक परीक्षा के जो टॉपिक्स हैं उस पर हम बात कर लेते हैं, जो कि डेढ़ सौ नंबर के रहेंगे। एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पेपर ये रहेगा, जो कि दो घंटे का इसमें समय मिलेगा। अब देखिए तो कुछ टॉपिकों का जो है संशोधन होने वाला है, तो कुछ टॉपिक जो है इसमें आयोग द्वारा Syllabus को रिवाइज़ किया जाएगा। जहाँ तक है कि Syllabus इसी तरीके का रहेगा, लेकिन कुछ टॉपिकों को जो है आयोग हटाएगा या एड ऑन करेगा, ठीक है। उसका अपडेट मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। अभी आप लोग देख सकते हैं कौन-कौन से टॉपिक आपके रहने वाले हैं। सामान्य विज्ञान, भारत का इतिहास, भारतीय अर्थव्यवस्था, संस्कृति, ठीक है, जनसंख्या, विश्व भूगोल, ये आपका अंतर्राष्ट्रीय जो महत्वपूर्ण घटनाएं जो कि करंट अफेयर्स कहेंगे, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट जो आपके करंट अफेयर्स रहते हैं उनको आप देखिए। करंट अफेयर्स आपको 2020 से लेके 22 तक के देखने हैं, 19 के भी कुछ आ सकते हैं, लेकिन मेन जो आपको फोकस करना है 2020 से लेके 22 तक के कंप्लीट करने होंगे। इसके बाद आपका सामान्य बुद्धि प्रशिक्षण जो कि एप्टीट्यूड टेस्ट, ठीक है, जो आपके जनरल रीजनिंग के क्वेश्चंस होते हैं वो आएंगे। कंप्यूटर का जो है प्रारंभिक ज्ञान जो है इसमें पूछा जाएगा। इसके बाद सामान्य विज्ञान से प्रश्न जो जनरल जी के जिसे कहते हैं, तो ल्यूसेंट तो आप अच्छे से देख लेना। इसके बाद आपका भारत का ही जो है अर्थव्यवस्था से संबंधित पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये सारा मैं आपको टेलीग्राम लिंक में प्रोवाइड करा दूंगा, तो वहाँ से जाके आप लोग देख सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो रहेगा आपका उत्तराखंड से संबंधित जो है जानकारियाँ भी इसमें आती हैं, तो उत्तराखंड तो काफ़ी ईजी आती है। अगर आपने परीक्षा वाणी पढ़ी होगी तो उससे ही सारे प्रश्न आपको मिल जाएंगे। तो ये आपका जो है उत्तराखंड से संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं, सामान्य बुद्धि प्रशिक्षण के, और ये सभी चीज़ें रहेंगे। तो ये आप लोग इंग्लिश में भी देख सकते हैं कि किस तरीके से कौन-कौन से टॉपिक्स कवर अप किए जाते हैं उत्तराखंड ro और ARO की वैकेंसी में। अब इसके बाद देखिए मुख्य परीक्षा का जो पहला प्रश्न पत्र रहेगा, जो कि दो घंटे का रहेगा, जो कि सौ प्रश्न रहेंगे और एमसीक्यू बेस्ड रहेंगे। तो इसका टॉपिक भी आप देख सकते हैं सेम रहने वाला है, जिसमें कि सामान्य विज्ञान, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महत्व, समकक्ष घटनाएं, भारत का इतिहास, राष्ट्रीय आंदोलन, तो ये सभी चीज़ें आपको सेम दिखेगी। तो इस तरीके से आपको इसमें तैयारी करनी होगी जो कि मुख्य परीक्षा रहेगी, ठीक है। तो ये आप इंग्लिश में भी इसको देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि किस तरीके से इसमें जो द्वितीय परीक्षा होगी, जो आपका द्वितीय प्रश्न पत्र होगा तीन घंटे का सौ नंबर का, तो इसमें आपको हिंदी लिखनी होगी। अब हिंदी में क्या-क्या पूछा जा सकता है ये आप देख सकते हैं। कुल प्रश्न इसमें कितने रहेंगे, पाँच प्रश्न रहेंगे, जिसमें कि इसमें जो आपको गद्यांश लिखना होगा, उचित शीर्षक जो है आपका रहेगा। इस तरीके से तीन टॉपिक रहेंगे जो कि चार नंबर, दस नंबर, छः नंबर के जो अंक इसमें रहेंगे। इसके बाद आपको जो है सार लेखन लिखना होगा जो कि पंद्रह नंबर का रहेगा। उसके बाद आपको बाद आपको पत्राचार लिखना होगा जो कि तीन होंगे, जिसमें कि शासकीय, अर्धशासकीय और कार्य आदेश, ठीक है, विज्ञप्ति, इस तरीके से आपको टिप्पणी लिखनी होगी। तो तीन इसमें आएंगे, पंद्रह पंद्रह तीन प्रश्न इसमें पूछे जाएंगे। इसके बाद बारह शब्द दिए जाएंगे जिसमें कि आपको दस करने हैं, ठीक है। तो इसमें आपको अंग्रेजी से हिंदी में मतलब ट्रांसलेट आपको जो है करने होंगे। इसके बाद लास्ट आपको जो है बारह प्रश्न दिए जाएंगे, शब्द दिए जाएंगे जिनको कि हिंदी से इंग्लिश में किया जाएगा, मतलब दोनों में आपको पहले इंग्लिश से हिंदी करनी होगी, फिर हिंदी से इंग्लिश, मतलब ट्रांसलेट आपको करना होगा, जो कि दस दस नंबर के आएंगे। तो ये आपका हिंदी का सिलेबस रहने वाला है। इसके बाद आपका निबंध आएगा, ठीक है। तो निबंध आपको तीन घंटे का इसमें समय मिलेगा, जो कि सौ प्रश्न रहेंगे, जिसमें कि खंड एक में आपको साहित्य, संस्कृति, समाज क्षेत्र, राजनीतिक क्षेत्र, ठीक है। तो शब्द सीमा आप देख सकते हैं छः सौ रहेगी, अंक आपके पैंतीस अंक का ये आएगा। इसके बाद है दूसरा जो आपका खंड रहेगा विज्ञान, पर्यावरण, ठीक है। तो इस तरीके से आएंगे कृषि, मतलब इतने टॉपिक आपको देंगे, इसमें से आपको एक करना होगा, जिसकी शब्द सीमा आप देख सकते हैं छः सौ, अंक आपके पैंतीस रहेंगे। इसके बाद राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं, ठीक है, प्राकृतिक आपदाएं किस तरीके से रहती हैं, भूस्खलन, ये चक्रवात, भूमि भूकंप, ठीक है। तो इसमें आपको छः मतलब सेम रहेगा आ, शब्द सीमा और अंक इसका तीस रहने वाला है, ठीक है। तो ये आपका निबंध हो जाएगा। इसके बाद आपका जो है कंप्यूटर का टेस्ट रहेगा। इसके बाद जो है आपका बेसिक कंप्यूटर का जो है टेस्ट रहेगा, जो कि सौ नंबर का रहने वाला है और एक घंटे का इसमें आपको समय मिलेगा। तो माइक्रोसॉफ्ट विंडो ऑपरेटिंग, माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है। तो मैक्सिमम आप देख सकते हैं किस तरीके के प्रश्न पत्र रहेंगे, जिसमें कि चालीस अंक लाना अनिवार्य रहेगा सभी के लिए। तो इसमें आपका Windows, internet, M S Word, M S Access, Excel और ये पावर पॉइंट से रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं वो आएंगे। Each question shall be one action, ठीक है। तो इसमें आपको देना होगा बीस नंबर आपका रहेगा। इसके बाद प्रिंट आउट लेना होगा, इवेल्युएशन करना होगा, सभी चीज़ें इसमें जो है देखी जाएंगी। तो आपको अच्छे से इसकी कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए इन फील्ड में। इसके बाद जो आपका ए आर ओ की वैकेंसी होगी उसमें आपका दस मिनट का जो है टाइपिंग टेस्ट रहेगा, ठीक है। तो इसमें हिंदी टंकण में जो आपका दस मिनट का टाइपिंग टेस्ट रहेगा, जो कि आठ हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा की आपकी स्पीड होनी चाहिए। इसके बाद जो है अंग्रेजी में जो है आपकी दस मिनट की टाइपिंग टेस्ट रहेगी, जो कि नौ हज़ार की डिप्रेशन मांगी गई है, ठीक है। तो नोटिफिकेशन जब आएगा तो उसमें आपको अपडेट कर देंगे। तो आपको अभी टाइपिंग टेस्ट की मतलब टेंशन नहीं करनी है, आपको सिर्फ अपना लिखित परीक्षा और प्रारंभिक परीक्षा के बारे में सोचना है, ठीक है। तो ये आपका रहेगा अधिमान अहिता। तो ये आप देख सकते हैं। प्रैक्टिकल जो आपका रहेगा रिव्यू ऑफिसर और उत्तराखंड सेक्रेटरी के लिए, तो इसमें आपको दस मिनट का समय मिलेगा, जिसमें कि हिंदी में टंकन आपकी चार हज़ार की डिप्रेशन और अंग्रेजी में आठ हज़ार की डिप्रेशन मांगी जाएगी, ठीक है। तो ये आपका रहने वाला है। इसके बाद आप लोग देख सकते हैं कि परीक्षा केंद्र आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ आपके रहने वाले हैं। तो आपके अल्मोड़ा, बागेश्वर, चंपावत, ठीक है। तो ये सभी परीक्षा केंद्र टोटल उन्नीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। तो यहाँ पे जो है आप लोग अपनी परीक्षाएँ जो हैं दे सकते हैं। इसके बाद जो आपकी मुख्य परीक्षा होगी वो सिर्फ दो ही जगह पे होती है, एक हरिद्वार पे और एक नैनीताल जिले हल्द्वानी में स्थित कराई जाएंगी, ठीक है। तो ये आपका रहने वाला है।
जहाँ तक है सभी जानकारी हमने आपको उपलब्ध करा दी है। कोई भी अपडेट मिलता है सबसे पहले आपको प्रोवाइड करा देंगे। अभी से आप लोग अपनी तैयारी करना शुरू कर लीजिए। जल्दी ही हम आपके लिए टेस्ट सीरीज़ लाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लाएंगे। नोटिफिकेशन आपको मार्च में देखने को मिलेगा, तो अगर आप अभी से तैयारी करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि एग्ज़ाम आपका निर्धारित है 18 जून को, ठीक है, 18 जून को रहने वाला है। तो सभी को शुभकामनाएं, काफ़ी अच्छा मौका है, 2023 आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। तो सभी लोग इसकी तैयारी करें और कोई भी अपडेट मिलता है सबसे पहले आपको प्रोवाइड करा देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।